कुलू स्थित बहस नाट्य वकला मंच द्वारा परदेश भाशा कला वसंस्कृती विभाग के सहयोग से शिमला के आतिहासि गेटी थेटर में राजिस्तरिय संगोष्टी का आयोजन किया गया है इस दोरान बतोर मुख्याति थी शिर्कत करने पहुंचे भाशा कला और संस्कृती विभाग के निदेशक पंकज ललित ने बताया कि सहित्यकारों और कलाकारों के जीवन को वृत चित्र के माध्यम से संजोना और प्रदर्शित करना एक बहतरीन पहल है पंकज ललित ने बताया कि संस्कृती वकला को बढ़ावा देने के लिए समय समय पर शिमला में विभिन कारेक्रम आयूजित किये जाते हैं और आने वाले समय में भी विभाग इस तरह के प्रयासों को लगातार जारी रखेगा पंकज ललित ने बताया कि कुल्लू की संस्था बहस नाट्य वकला मंच द्वारा सहित्यकारों के सहित्यक कारे और जीवन को लेकर जॉक्यूमेंटरी बनाई गई है जो एक बहत अच्छा कारे है जी एक बहुत अच्छा कारे बहस कुल्लू बेस्ड एक संस्था है जो लगातार सहित्यक के क्षेत्र में और परियावरण के क्षेत्र में और अन्यक शेत्रों में भी बहुत अच्छा काम कर रही है और यह जो दो दिवस्टिय संगोष्टी यहां ये गेती त्हेटर में कर रहे हैं इसमें इन्होंने इसका उदेश्य यह है के यहां कुछ साहित्यकारों के जीवन पर उनके साहित्यकारे पर इन्होंने कुछ докумencies तयार की है उन executives को भी दिखाया जारा है और साथी साथ उन साहित्यकारों पर उन व्यक्तित्वों पर संगोष्थी और परिचर्चा का विया जिन किया जा रहा है तो ये आज भी दो सत्रों में कारेकरम है कल सुबह के सत्रों में कारेकरम है तो ये बहुत अच्छा एक प्रयास इनके तरफ से है हमारे जो साहित्यकार बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनके जीवन को, उनके कारे को हम लोग डॉकुमेंट कर सकें और आने वाली पेडियां भी उनके काम के बारे में जान सकें, उनको जानकारी बिल सकें, यह बहुत अच्छा प्रियास है हम भी विवाकियों से लगतार हमारा प्रियास रहता है कि साहित्यक गतिविधियां होती रहें शिमला में भी और अन्य जगों पे भी हम लोが पिषले वर्ष की तरह इस वर्ष भी हमारा प्यास है के शिम्ला में एक बड़ा हमने साहितिक पिशले वर्ष आपको ध्यान होगा हमने किया था अंतराष्ट्री साथ उत्सव के रूप में इस वर्ष भी हमारी कोशिश है कि उसी तरह कायोजन इखो इसके इलावा एक च्रुस्ट के माधियम से हमारा प्रयास है फोग दान्स है उनका भी कायोजन करने का प्रयास है तो लगातार विभाग की कोशिश यही है कि साहित, सास्कृती, कला से जुड़ी हुई कतिवेधियां हम लगातार करते हैं